हेलो एंड वेलकम यू आल इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि प्रीमियम ततकार 10 टिकट कैसे बुक किया जाता है क्या प्रीमियम ततकार 10 टिकट सभी 10 में उपलब्ध होता है टिकिट बुक करने से पहले आपको मैं कुछ जरूरी बाते बता दूँ कि जो प्रीमियम ततकार 10 टिकट बुकिंग का टाइम होता है वो बिलकुल ततकार 10 टिकट बुकिंग का ही टाइम होता है यानि एसी क्लास के लिए जैसे एसी फर्स क्लास एसी सेकेंड क्लास या एसी थौर्ट क्लास के लिए booking दिन के 10 बज़े से शुरू होता है जबकि non-AC class जैसे slipper class के लिए booking दिन के 11 बज़े से प्रारंब होता है एक बात और कुछ लोग को ये भरम होता है कि जो premium ततकाल ticket होता है उसमें कुछ extra facility मिलता है तो दोस्तों ऐसा कुछ भी नहीं है बिल्कुल जैसे आपका ततकाल ticket है या जो समाने ticket है वही ticket होता है वही 10 होती है और वही seat और birth उपलब्ध होते है तो यहाँ पे आपको कुछ special नहीं मिलता है सिरफ railway premium के नाम पे आपसे ज़्यादे किराया लेती है और कुछ भी नहीं extra देती है premium ततकाल ticket सिरफ emergency इस्तिती में ही बुक करना चाहिए क्योंकि दोस्तों इसका जो किराया होता है वो dynamic होता है यानि जैसे जैसे सीटे कम होती जाती है वैसे वैसे इसका किराया भी बढ़ता जाता है premium ततकाल ticket बुक करने का एक फाइदा यह है कि अगर आपका ticket बुक होगा तो confirm बुक होगा otherwise बुक नहीं होगा एक बाद और दोस्तों premium ततकाल ticket सिरफ कुछ चुनिंदा टेने हैं उन्हीं में उपलब्ध होता है सभी टेन्स में premium ततकाल ticket की booking नहीं होती है अगर आपको premium ततकाल 10 ticket की booking करनी है तो booking start होने के 10 से 15 मिट पहले आपको अपने 10 को सर्च करके चेक कर लेना है कि किस 10 में premium ततकाल booking की ब्यवस्ता है और जब booking start हो तो आपको जल्दी से book करने की कोशिस करनी है यह सब कुछ मैं आगे वीडियो में आपको live करके दिखाने वाला हूँ IRCTC rail connect app को open करना है open करने के बाद से दाहिने तरफ उपर कोनी में यहां आपको login का option है आपको यहां login पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद से दोस्तों आपको login हो जाना है दोस्तों अगर अब तक आपने IRCTC का user ID और password नहीं बनाया है तो आप इसे कैसे बनाएंगे इस पर मैंने वीडियो बना रखा है link description में है आप वहाँ पे जा करके देख सकते हैं सीख सकते हैं और उसके बाद से दोस्तों आप कोई भी reserve ticket book कर सकते हैं दोस्तों मैं सब कुछ जल्दी जल्दे करके आपको दिखाऊंगा फ्र घाप करने के बाद से फिर से आपको यहींपर bookbox ticket किलिक कर दें सकते फ्रां का section में किक करना है उसके बाद से उस a station का नाम tb करने न है जहा से आप यात्रा करने वाले हैं तो नीचे आपको उसस्टेशन का नाम सजेशन में दिखाई देगा, यहाँ से आपको select कर लेनी है, उसके बाद से वैसे ही आपको यहाँ पर two वाले section में click करना है, और आपको जहाँ तक की यातरा करनी है, उसस्टेशन का नाम type करना है, जब आप type करेंगे, नीचे सर्जेशन में दिखादेगा, आपको यहाँ सर्जेशन से उसस्टेशन को select कर लेना है, उसके बाद यहाँ general पर click करके premium ततकाल को select कर लेना है, उसके बाद से यहाँ देख सकते हैं calendar का निशान है, आपको यहाँ पर click करना है, और click करने के बाद से अपने यातरा का date select कर लेना है, यानि जो premium ततकाल टिकट की booking होती है, वो भी टेन स्टार्ट होने के एक दिन पहले book होती है, अब आपको इतना कर लेने के बाद से यहाँ नीचे search टेन्स पर click कर देना है, दोस्तों यह सब कुछ आपको booking स्टार्ट होने के 10 से 15 मिट पहले कर लेना है, यानि जैसे आप इसी टिकट बुक कर रहे हैं, तो 9 बच के 50 मिट के आजपास यह सब कुछ कर लेना है, वैसे ही अगर आप sleeper class के लिए बुक कर रहे हैं, तो 10 बच के 50 मिट के आजपास आपको यह सब कुछ कर लेना है, तो जब आप यहाँ search पर click करेंगे तो उस route में जितनी भी 10 होगी आपको यहाँ पर दिख ले जाएगी, तो यहाँ पर एक एक 10 को चेक कर लेना है कि किस 10 में premium ततकाल booking की सुविधा उपलब्ध है और किस class में ticket बुक करना है, तो यह सब कुछ निड़े लेने के बाद से आपको इस एप से exit हो जाना है, यानि लग आउट हो जाना है, उसके बाद से पुनह जब booking स्टार्ट होने में एक से दो मिनट या ती मिनट का समय बाकी हो तो पुनह आपको लग इन हो जाना है, जैसे अगर आप AC ticket बुक कर रहे हैं, तो 9 बच के 57 या 58 मिनट पर पुनह ओपन करना है और लग इन हो जाना है, वैसे ही अगर आप sleeper के लिए booking कर रहे हैं, तो 10 बच के 57 या 58 मिनट पर पुनह लग इन हो जाना है, चुकि मैं AC class में ticket बुक कर रहा हूँ, तो अभी 9 बच के 57 मिनट हो रहा है दोस्तों, तो अब मैं यहाँ पर IRCTC rail connect एप को open कर रहा हूँ, और उसके बाद से मैं यहाँ से login हो जा रहा हूँ, दोस्तों login होने के बाद से आपको यहाँ पर चेक कर लेना है, अब यहाँ पर आपको सीधे उस 10 पर जाना है जिस 10 में आप टिकेट बुक करने वाले हैं तो यहाँ से आप जिस क्लास में बुक करना चाहते हैं उसको क्लिक कर लेना है और क्लिक करने के बाद से दोस्तों booking स्टार्ट होने का वेट करना है जैसे ही 10 बज़ेगा यहाँ पर यह जो ticket है वो green show होने लगेगा तो दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा आपको refresh करते रहना है यानि जब तक 10 नहीं बज़ता है आपको बीच-बीच में refresh करते रहना है कि आप log out न हो जाए उसके बाद से यहाँ पर जैसे ही green दिखेगा आपको आप passenger detail पर क्लिक कर देनी है अभी 10 बजने वाला है दोस्तों हम लग वेट कर लेते हैं कुछ सेकेंड तो दोस्तों यह जो सामने गोल गोल घूम रहा है ना तो यह problem सिरफ आपकी ही problem नहीं है यह सबकी problem है सबके साथ होता है लेकिन जिनका mobile fast होता है या network fast होता है तो उनको थोड़ा ticket booking में सहुलियत होती है sleeper ticket की booking में थोड़ा ज्यादे मुश्किल होता है लेकिन यह जो AC वेगरे में उतना दिकत नहीं होता है अराम से book हो जाता है तो यहाँ पर passenger detail पर क्लिक कर देना है उसके बाद से अगर आपने master list में passenger का detail aid किया है तो आपके सामने आ जाएग आप दोनों को चेक कर दीजेगा नीचे आएंगे तो यहां से payment के लिए UPI select कर लेना है नीचे वाला option उसके बाद से नीचे प्रिव्यू जर्णी डिटेल पर क्लिक कर देना है और यह capture आपको बिल्कुल सोई से ही डाल देनी है उसके बाद से proceed to pay पर क्लिक कर देना है अब यहां पे आपको एक option दिखेगा UPI का आपको यहां UPI पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद से दोस्तों आपको यहां यह जो बार कोड देख रहे हैं आपको यहां पर क्लिक करना है उसके बाद से यहां पे पे क्लिक कर देना है तो जब आप यहां पे क्लिक करेंगे तो नीचे आपको यहां पर एक बार्कोड दिखाई देगा तो अगर आपके पास दूसरा मोबाइल है तो आप इस बार्कोड को स्केन करके तुरंट पेमेंट कर देंगे अगर आपके पास दूसरा मोबाइल नहीं है तो उसका भी तरीका है आपको क्या करना है कि इस बार्कोड क आपसन दिखेगा आपको यहां गेल्डी पर क्लिक करना है उसके बाद से उस गेल्डी को जब क्लिक करेंगे तो यह बारकोड आपको दिखाई देदेगा आप बारकोड सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद से आप यहां से पेमेंट कर देंगे दोस्तों फास्ट पेमेंट का ये काफी अच्छा तरीका है इससे बहुत जल्दी पेमेंट हो जाता है और टिकेट कंफर्म बुक हो जाता है यहाँ पर एक बात ध्यान रखना है कि दूसरे मोबाइल से असकेन करके आप कितना भी पेमेंट कर सकते हैं लेकिन स्क्रीन साट ले करके आप अधिक्तम 2000 तक का ही पेमेंट कर सकते हैं तो दोस्तों उमीद करता हूँ कि जनकारी अच्छा लगा होगा आप वीडियो को लाइक सब्सक्राइब और सेर करना नव भूलिएगा थैंक यू फर वाचिंग